तो दोस्तों लास्ट वीडियो में dielectric क्या होता है इसके बारे में हम डिस्कस कर चुके हैं। तो फिर से एक बार देखते हैं दोस्तों, ये dielectric होता क्या है। It is an insulating material used in capacitor. मतलब ये dielectric एक इंसुलेटिंग मटेरियल होता है जिसको कि दोस्तों हम कैपेसिटर में यूज़ करते हैं। तो कैपेसिटर में ये dielectric को क्यों यूज़ करते हैं दोस्तों हम? ताकि उसका जो कैपेसिटेंस है वो इंक्रीज हो सके। It is use to increase capacitance, मतलब कैपेसिटर का जो कैपेसिटेंस है या फिर कैपेसिटी बोल सकते हो आप, वो कैपेसिटी इंक्रीज करने के लिए dielectric जो मटेरियल है उसके अंदर रखा जाता है, ठीक है। तो दोस्तों ये dielectric ये कैपेसिटर का कैपेसिटेंस कैसे इंक्रीज करता है वो भी हम लास्ट वीडियो में देख चुके हैं, थोड़ा सा यहाँ पे रिवाइज करते हैं। तो कैपेसिटर कैसे होता है दोस्तों, देखिए यहाँ पे एक मेटल प्लेट होती है, उसके नज़दीक एक और मेटल प्लेट होती है, ठीक है, और इसके बीच दोस्तों ये dielectric का जो मटेरियल है इंसुलेटर वो रखा जाता है, ठीक है। तो अब हम कंसिडर करेंगे कि यहाँ पे कोई dielectric मटेरियल नहीं है, ठीक है। तो अगर दोस्तों ये दो प्लेट्स को आप देखिए यहाँ पर बैटरी के साथ कनेक्ट करते हो, मान लेते हैं ये एक बैटरी है और इस बैटरी के साथ आप इसको कनेक्ट करते हो तो क्या होगा, यहाँ पर मान लेते हैं ये पॉजिटिव टर्मिनल है और ये निगेटिव टर्मिनल है, ठीक है, और ये फाइव वोल्ट्स की बैटरी है यहाँ पर। तो जैसे दोस्तों ये दो प्लेट्स को आप यहाँ पे फाइव वोल्ट के बैटरी के साथ कनेक्ट करोगे, क्या होगा दोस्तों, यहाँ से इलेक्ट्रॉन्स इधर मूव करना शुरू करेंगे और जैसे जैसे इलेक्ट्रॉन्स मूव करना शुरू करेंगे दोस्तों यहाँ पे निगेटिव चार्ज आता जाएगा, उतना ही यहाँ पे क्या होगा, पॉजिटिव चार्ज बन जाएगा। इलेक्ट्रॉन के यहाँ से रिमूव होने से यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज और यहाँ पे इलेक्ट्रॉन के आने से यहाँ पे निगेटिव चार्ज आ जाएगा, ठीक है। और जैसे जैसे दोस्तों ये इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पे आते जाएंगे, यहाँ पे निगेटिव चार्ज आता जाएगा, यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज आता जाएगा, ठीक है, ओके। और ये प्रोसेस कब तक शुरू रहेगी दोस्तों, जब तक ये दो प्लेट्स जो हैं, ये दो प्लेट्स के बीच का जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो फाइव वोल्ट ना हो जाए। जैसे ही दोस्तों ये दो प्लेट के बीच का पोटेंशियल डिफरेंस फाइव वोल्ट होता है, ये प्रोसेस जो है चार्ज यहाँ पर शिफ्ट होने की ये प्रोसेस रुक जाएगी। तो मान लेते हैं यहाँ पे दोस्तों प्लस क्यू चार्ज आ चुका है, उतना ही निगेटिव चार्ज यहाँ पे आ जाएगा माइनस क्यू। अब जैसे ही दोस्तों ये dielectric मटेरियल आप ये दो प्लेट के बीच में रखते हो, मान लेते हैं ये एक dielectric मटेरियल है, इंसुलेटिंग मटेरियल बोल सकते हो आप, यहाँ पे एक dielectric मटेरियल है, इसको आप ये दो प्लेट के बीच में रखते हो तो क्या होगा, ये जो पोटेंशियल डिफरेंस है फाइव वोल्ट ये झट से गिर जाएगा। मान लेते हैं ये टू वोल्ट हो गया, ठीक है, चार्ज उतना ही रहेगा, सिर्फ ये जो पोटेंशियल डिफरेंस है दो प्लेट के बीच का, ये पोटेंशियल डिफरेंस यहाँ पे कम हो जाएगा। तो जैसे ही यहाँ पे पोटेंशियल डिफरेंस कम होगा दोस्तों, बैटरी फिर से वर्क करना शुरू करेगी और क्या होगा दोस्तों, यहाँ पे और निगेटिव चार्ज इलेक्ट्रॉन्स और इधर मूव करना शुरू करेंगे, ठीक है, और यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज आता जाएगा, ठीक है। तो जैसे आपने दोस्तों यहाँ पे dielectric मटेरियल रख दिया तो यहाँ पे एक्स्ट्रा चार्ज आ गया ना, ये प्लेट के ऊपर एक्स्ट्रा चार्ज आ गया, तो इसकी कैपेसिटी इंक्रीज हो गई, कैपेसिटर की जो कैपेसिटी है वो इंक्रीज हो गई। तो जैसे आप यहाँ पे dielectric रखते हो, ये क्या होगा, कैपेसिटर की जो कैपेसिटी है वो इंक्रीज हो जाएगी, मतलब उसका कैपेसिटेंस इंक्रीज हो जाएगा। तो दोस्तों ये dielectric रखने की वजह से ये जो पोटेंशियल है, ये पोटेंशियल डिफरेंस, ये पोटेंशियल डिफरेंस क्यों कम हुआ वो भी हम लास्ट वीडियो में देख चुके हैं, फिर से यहाँ पे थोड़ा सा डिस्कस करते हैं। तो मान लेते हैं दोस्तों यहाँ पे कोई dielectric मटेरियल नहीं है, तब यहाँ पे प्लस क्यू चार्ज है और यहाँ पे दोस्तों माइनस क्यू चार्ज है, और यहाँ पे ये पोटेंशियल डिफरेंस कितना है, मान लेते हैं यहाँ पे वी फाइव वोल्ट्स है, ठीक है, और इनके दो प्लेट के बीच का जो डिस्टेंस है वो डी है। तो यहाँ पे प्लस चार्ज, यहाँ पे माइनस चार्ज होने की वजह से दोस्तों यहाँ पे क्या होगी, इलेक्ट्रिक फील्ड होगी।
इलेक्ट्रिक फील्ड होगी पॉजिटिव टू निगेटिव डायरेक्शन में एक इलेक्ट्रिक फील्ड होगी यहाँ पे, ये ऑलरेडी हम देख चुके हैं। और ये इलेक्ट्रिक फील्ड जो है, ये इलेक्ट्रिक फील्ड डी और वी के बीच रिलेशन क्या है ये भी हमें पता है, E is equal to V divided by D होता है। तो यहाँ से दोस्तों वी के लिए क्या इक्वेशन बनेगा, V will be equal to what, E into D, ठीक है। अब जैसे दोस्तों यहाँ पे आप dielectric मटेरियल को रखते हो ना, ये जो dielectric मटेरियल है इसको आप रखते हो तो ये dielectric मटेरियल के अंदर के जो चार्जेस हैं वो पोलराइज हो जाएंगे। पॉजिटिव चार्ज के ऊपर इस डायरेक्शन में फोर्स लगेगा और निगेटिव चार्ज के ऊपर इस डायरेक्शन में फोर्स लगेगा, ठीक है। तो यहाँ पे पोलराइजेशन हो जाएगा चार्ज का। मान लेते हैं ये कुछ इस प्रकार से पोलराइज हो जाएंगे, इधर पॉजिटिव इधर निगेटिव चार्ज, ये पॉजिटिव चार्ज ये निगेटिव चार्ज, ठीक है। कुछ इस प्रकार से ये पोलराइज हो जाएंगे। और ये पोलराइज होने की वजह से क्या होगा दोस्तों, यहाँ पे देखिए ये पॉजिटिव चार्ज से निगेटिव चार्ज इस डायरेक्शन में एक फील्ड बन जाएगी। इस डायरेक्शन में एक क्या होगी, पोलराइजेशन की वजह से इंड्यूस्ड इलेक्ट्रिक फील्ड बन जाएगी। मान लेते हैं ये induced electric field E naught है इस डायरेक्शन में। तो मेन इलेक्ट्रिक फील्ड क्या है, ई, उसको ये जो इंड्यूस्ड इलेक्ट्रिक फील्ड है वो कम कर रही है ना, ठीक है। तो यहाँ पे जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो क्या होगी, कम हो जाएगी। तो अगर इलेक्ट्रिक फील्ड कम हो जाएगी तो ये पोटेंशियल डिफरेंस भी क्या होगा, कम होगा, ठीक है। तो ये dielectric को यहाँ पे रखने की वजह से पहले तो ये इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू कम हो जाती है, फिर दोस्तों ये जैसे इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू कम होगी क्या होगा, यहाँ पे पोटेंशियल डिफरेंस कम हो जाएगा। और जैसे ही दोस्तों यहाँ पे पोटेंशियल डिफरेंस गिर जाएगा और चार्ज यहाँ पे आप डाल सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे कैपेसिटी जो है उसकी इंक्रीज हो जाएगी। तो अब दोस्तों ये जो dielectric है, ये dielectric के दो टाइप्स होते हैं। ये जो dielectric है, dielectric सब्सटेंस, इसके दो टाइप्स हैं। पहला टाइप जो है वो है non polar dielectric और दूसरा जो है वो है दोस्तों पोलर dielectric. ये दोनों भी dielectric क्या करते हैं, इलेक्ट्रिक फील्ड के वैल्यू को रिड्यूस करते हैं, लेकिन जिस तरह से ये इलेक्ट्रिक फील्ड को रिड्यूस करते हैं वो दोस्तों तरीका जो है वो थोड़ा सा थोड़ा सा अलग है यहाँ पर, ठीक है। तो अब देखते हैं दोस्तों ये non polar dielectric और पोलर dielectric होता क्या है और इन दोनों के बीच में क्या डिफरेंस है और कैसे ये इलेक्ट्रिक फील्ड के वैल्यू को रिड्यूस करते हैं। तो अब हमें पता है कि दोस्तों ये dielectric एक सब्सटेंस होता है, मतलब एक मटेरियल होता है, और कोई भी मटेरियल ले लो आप, वो बहुत सारे छोटे छोटे मॉलिक्यूल से बना होता है, ठीक है, ओके। तो ये पोलर dielectric के अंदर भी बहुत सारे छोटे छोटे मॉलिक्यूल्स होंगे, non polar dielectric के अंदर भी बहुत सारे छोटे छोटे मॉलिक्यूल्स होंगे, लेकिन non polar dielectric और पोलर dielectric के जो मॉलिक्यूल्स हैं उनके स्ट्रक्चर में कुछ डिफरेंस है, उसको हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले देखते हैं दोस्तों ये non polar dielectric के जो मॉलिक्यूल्स होते हैं वो कैसे होते हैं। तो सपोज दोस्तों देखिए ये एक non polar dielectric मटेरियल है, ओके। तो जब दोस्तों यहाँ पे आसपास कोई इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं होगी ना, तो इसके जो मॉलिक्यूल्स हैं ना, इसके जो मॉलिक्यूल्स हैं, ये मॉलिक्यूल्स के अंदर चार्जेस होते हैं, पॉजिटिव चार्ज और निगेटिव चार्ज, ये हमें पता है। तो जब यहाँ पे आसपास कोई इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं होगी तो ये मॉलिक्यूल के अंदर का जो पॉजिटिव चार्ज है और जो निगेटिव चार्ज है, उन दोनों का जो सेंटर ऑफ मास है वो एक ही पॉइंट पर होगा। पॉजिटिव चार्ज का सेंटर ऑफ मास और निगेटिव चार्ज का सेंटर ऑफ मास एक ही पॉइंट पर होगा, इसलिए हम इसको ऐसे दिखाएंगे, ठीक है। इस मॉलिक्यूल के अंदर भी पॉजिटिव चार्ज का सेंटर ऑफ मास और निगेटिव चार्ज का सेंटर ऑफ मास एक ही पॉइंट पर होंगे। उसको हम डिस्कस करेंगे क्या होता है ये एग्जैक्टली। यहाँ पे देखिए पॉजिटिव चार्ज और निगेटिव चार्ज, पॉजिटिव चार्ज और निगेटिव चार्ज का जो सेंटर ऑफ मास है वो एक ही पॉइंट पर होगा जब यहाँ पे कोई इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं होगी तो।
तो non polar dielectric का एक एग्जांपल हम यहाँ पे कंसिडर करते हैं एच टू हाइड्रोजन, ठीक है। देखिए हाइड्रोजन का जो एक मॉलिक्यूल है उसके अंदर हाइड्रोजन के दो एटम्स होते हैं ना, तो ये हाइड्रोजन का एक एटम है, इसका ये न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस के अंदर पॉजिटिव चार्ज होता है और यहाँ पे इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व कर रहा होता है, ठीक है। यहाँ पे देखिए ये दूसरा एक हाइड्रोजन का एटम है, तो ये दो हाइड्रोजन के एटम से हाइड्रोजन का एक मॉलिक्यूल बनता है। ये दूसरे हाइड्रोजन एटम का ये न्यूक्लियस, यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज और ये एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पे रिवॉल्व कर रहा होता है, ठीक है। इसको थोड़ी सी यहाँ पे बड़ी डायग्राम बनाता हूँ ताकि आपको समझ में आए। तो ये हाइड्रोजन का एक एटम है, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों न्यूक्लियस पॉजिटिव चार्ज है, ये दूसरा हाइड्रोजन का एक एटम है, ओके। यहाँ पे इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व कर रहा है, यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज है, यहाँ पे दूसरे एटम का इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व कर रहा है, ठीक है। तो दोस्तों ये पॉजिटिव चार्ज और ये पॉजिटिव चार्ज का जो सेंटर ऑफ मास है वो एज्यूम करते हैं हम यहाँ पर है, और ये इलेक्ट्रॉन और ये इलेक्ट्रॉन इन दोनों का जो सेंटर ऑफ मास है ना वो यहीं पर होगा एच टू के केस में, ठीक है। इसीलिए इसको हम कैसे दिखाते हैं दोस्तों, ये मॉलिक्यूल को हम ऐसे दिखाते हैं, ये मॉलिक्यूल इसका पॉजिटिव जो चार्ज है उसका सेंटर और नेगेटिव चार्ज का जो सेंटर है वो एक ही पॉइंट पर हमने दिखाया है, ठीक है। ये कंडीशन कब होगी, जब यहाँ पे कोई इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं होगी तब ऐसी कंडीशन होगी। लेकिन दोस्तों इसी सब्सटेंस को अगर आप यहाँ पे देखिए किसी इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर रख देते हो, मान लेते हैं ये एक इलेक्ट्रिक फील्ड है, इस इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर अगर आप इस सब्सटेंस को रखते हो, इस non polar dielectric को रखते हो, तो क्या होगा। देखिए हमने क्या किया, ये जो dielectric non polar dielectric है इसको हमने क्या किया, ये जो यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड है इस इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर रखा, तो ये मॉलिक्यूल के अंदर पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों चार्जेस हैं। तो इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर रखने पर क्या होगा दोस्तों, पॉजिटिव चार्ज के ऊपर इस डायरेक्शन में फोर्स लगेगा इलेक्ट्रिक फील्ड के डायरेक्शन में, और नेगेटिव चार्ज के ऊपर इस डायरेक्शन में फोर्स लगेगा, तो ये पोलराइज हो जाएंगे। पोलराइज मतलब ये पॉजिटिव सेंटर जो है वो इधर शिफ्ट होगा, नेगेटिव सेंटर इधर शिफ्ट होगा, तो ये पोलराइज हो जाएंगे। पॉजिटिव और नेगेटिव चार्जेस जो है ये पोलराइज हो जाएंगे। तो पोलराइज होने पर मान लेते हैं ये नेगेटिव चार्ज इधर और पॉजिटिव चार्ज इस साइड पर, उसका जो सेंटर है वो शिफ्ट हो जाएगा, ठीक है। तो ये पोलराइजेशन के बाद कुछ ऐसे दिखेंगे, ये प्लस और यहाँ पे देखिए ये माइनस, ये प्लस और ये माइनस, ठीक है। कुछ इस प्रकार से ये क्या होंगे दोस्तों, ये पोलराइज हो जाएंगे। और जैसे ये पोलराइज होंगे दोस्तों, यहाँ पे क्या होगी, एक छोटी सी इलेक्ट्रिक फील्ड यहाँ पे इंड्यूस होगी, मान लेते हैं पॉजिटिव से नेगेटिव देखिए, और ये जो इंड्यूस्ड इलेक्ट्रिक फील्ड है उसको हम ई नॉट बोलते हैं। तो जो पहले इलेक्ट्रिक फील्ड थी वो ई इस डायरेक्शन में थी और induced electric field E naught इस डायरेक्शन में। तो नेट इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होगी दोस्तों, यहाँ पे net electric field is equal to this electric field E minus this electric field E naught, ठीक है। तो ये पोलराइजेशन की वजह से नेट इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू क्या होगी दोस्तों, यहाँ पे ई माइनस ई नॉट, मतलब पहले ई थी अब कितनी होगी, ई माइनस ई नॉट. तो ये जो dielectric मटेरियल है, इस dielectric मटेरियल को इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर रखने से ये ई के वैल्यू को कुछ इस प्रकार से रिड्यूस करता है, ठीक है। तो ये तो बात हुई दोस्तों नॉन पोलर डाइलेक्ट्रिक्स की। अब बात करते हैं दोस्तों पोलर dielectric क्या होता है। तो बात करते हैं दोस्तों ये पोलर dielectric के जो मॉलिक्यूल्स हैं उसके बारे में हम लोग यहाँ पे बात करेंगे, ठीक है। तो सपोज दोस्तों ये पोलर dielectric है, ओके, और जब दोस्तों यहाँ पे कोई इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं है तब क्या होता है कि इसके जो मॉलिक्यूल्स हैं ना, देखिए ये जो मॉलिक्यूल्स हैं इसके अंदर जो चार्जेस होंगे उसका जो पॉजिटिव चार्ज है उसका सेंटर ऑफ मास यहाँ पे होगा और जो निगेटिव चार्जेस है उसका सेंटर ऑफ मास यहाँ पे होगा। मतलब पॉजिटिव चार्ज और निगेटिव चार्ज के जो सेंटर ऑफ मास है उसके बीच ऑलरेडी कुछ डिस्टेंस होगा। यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज और निगेटिव चार्ज जो है उसके बीच ऑलरेडी कुछ डिस्टेंस होगा यहाँ पे। जब यहाँ पे कोई इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं है तब भी यहाँ पे दोस्तों पॉजिटिव और निगेटिव चार्ज के सेंटर ऑफ मास अलग अलग पॉइंट पे होंगे। Non polar dielectric में क्या होता था दोस्तों, जब यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं थी तब पॉजिटिव और निगेटिव चार्ज के सेंटर ऑफ मास एक ही पॉइंट पर थे। यहाँ पे पोलर dielectric में क्या होता है कि जब इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं है तब भी दोस्तों पॉजिटिव चार्ज और निगेटिव चार्ज जो है ये दोनों अलग अलग पॉइंट पे होते हैं। पोलर dielectric का एग्जांपल यहाँ यहाँ पे हम देखते हैं। फॉर एग्जांपल दोस्तों एच सी एल, ठीक है, ये एच सी एल एक पोलर dielectric का एग्जांपल है। एच सी एल मतलब हाइड्रोजन का एक एटम होता है और क्लोरीन का एक एटम होता है। तो मान लेते हैं ये एक हाइड्रोजन का एटम है, ओके, इसका जो पॉजिटिव चार्ज है वो यहाँ पे होगा और एक इलेक्ट्रॉन जो है वो यहाँ पे घूम रहा होगा, ठीक है। और क्लोरीन का जो दोस्तों है, देखिए क्लोरीन का एटम है और क्लोरीन का एटम का जो पॉजिटिव चार्ज है वो यहाँ पे होगा और इसका जो आउटर मोस्ट शेल का एक इलेक्ट्रॉन है वो यहाँ पे रिवॉल्व कर रहा होगा। दोस्तों यहाँ पे हाइड्रोजन का पॉजिटिव चार्ज है, यहाँ पे क्लोरीन का पॉजिटिव चार्ज है, तो पॉजिटिव चार्ज का सेंटर ऑफ मास हम यहाँ पे एज्यूम करते हैं। सपोज यहाँ पे सेंटर ऑफ मास है पॉजिटिव चार्ज का, ओके। और सिंस दोस्तों क्लोरीन की जो है इलेक्ट्रोनिगेटिविटी ज़्यादा है, मतलब इसको ये जो इलेक्ट्रॉन्स है वो उसको ज़्यादा अट्रैक्ट करता है, ठीक है। तो यहाँ के जो इलेक्ट्रॉन्स है उसको ज़्यादा अट्रैक्ट करेगा, इसलिए दोस्तों इलेक्ट्रॉन नेगेटिव चार्ज का जो सेंटर ऑफ मास है वो थोड़ा सा इधर शिफ्ट हो जाएगा। तो दोस्तों इस डायग्राम को थोड़ा सा जूम करने पर आपको ये डायग्राम कुछ ऐसे दिखेगी। ये हाइड्रोजन का एटम है और ये क्लोरीन का एटम है। ये हाइड्रोजन एटम का पॉजिटिव चार्ज, ये क्लोरीन एटम का पॉजिटिव चार्ज, और ये पॉजिटिव चार्ज का मान लेते हैं सेंटर ऑफ मास यहाँ पर है, एज्यूम करते हैं हम यहाँ पर है, ठीक है। और यहाँ पे इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व कर रहे होंगे और सिंस दोस्तों ये क्लोरीन जो है, ये क्लोरीन की इलेक्ट्रोनिगेटिविटी ज़्यादा है तो ये ज़्यादा इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींचेगा। तो इलेक्ट्रॉन का जो इलेक्ट्रॉन का चार्ज नेगेटिव होता है ना, तो जो नेगेटिव चार्ज का जो सेंटर ऑफ मास है वो थोड़ा सा उधर शिफ्ट होगा यहाँ पे। तो ये पॉजिटिव चार्ज का सेंटर ऑफ मास है और ये नेगेटिव चार्ज का सेंटर ऑफ मास है, इसीलिए दोस्तों हम ये जो मॉलिक्यूल है उसको हम ऐसे दिखाते हैं, ठीक है। ये पॉजिटिव चार्ज का सेंटर ऑफ मास और ये नेगेटिव चार्ज का सेंटर ऑफ मास, इसीलिए इस मॉलिक्यूल को हमने ऐसे दिखाया है, पॉजिटिव चार्ज का सेंटर ऑफ मास और नेगेटिव चार्ज का सेंटर ऑफ मास। तो दोस्तों अगर यहाँ पे कोई इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं है तो अलग अलग मॉलिक्यूल्स अलग अलग डायरेक्शन में इसका ओरिएंटेशन होगा। जैसे कि एक मॉलिक्यूल ऐसे ओरिएंटेड है तो दूसरा जो मॉलिक्यूल है एज्यूम करते हैं हम, देखिए कुछ इस प्रकार से ओरिएंटेड होगा, इसका जो पॉजिटिव चार्ज है वो इस यहाँ पे होगा, नेगेटिव चार्ज यहाँ पे होगा। तीसरा जो मॉलिक्यूल है वो कुछ इस प्रकार से ओरिएंटेशन होगी उसकी, यहाँ पे पॉजिटिव यहाँ पे नेगेटिव। चौथा जो मॉलिक्यूल है एज्यूम करते हैं उसका जो ओरिएंटेशन है वो कुछ इस प्रकार का होगा, पॉजिटिव और यहाँ पे नेगेटिव, ठीक है। तो जब यहाँ पे कोई इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं है तो मॉलिक्यूल्स का जो ओरिएंटेशन है वो ऐसे होगा। और सिंस एक मॉलिक्यूल के अंदर देखिए इलेक्ट्रिक फील्ड होगी, यहाँ पे एक मॉलिक्यूल के अंदर अगर आप देखोगे तो पॉजिटिव से नेगेटिव एक इलेक्ट्रिक फील्ड होगी, ठीक है। और सिंस देखिए दोस्तों इसका जो ओरिएंटेशन है वो एक्जैक्टली इसके अपोजिट है, तो यहाँ पे क्या होगा, ये इलेक्ट्रिक फील्ड ये इलेक्ट्रिक फील्ड को कैंसिल करेगी, ये जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो इस इलेक्ट्रिक फील्ड के इफेक्ट को कैंसिल करेगी, और यहाँ पे ये जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो इलेक्ट्रिक फील्ड इस इलेक्ट्रिक फील्ड के इफेक्ट को कैंसिल करेगी, ठीक है। तो इसी वजह से दोस्तों जब यहाँ पे एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं है तो इसके अंदर कोई इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं होगी, ऐसे ही कंडीशन होगी। यहाँ पे अगर कोई इलेक्ट्रिक फील्ड एक्सटर्नल नहीं है तो इसके अंदर भी कोई इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं होती। तो यहाँ पे भी दोस्तों क्या होगा, यहाँ पे अगर कोई एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं है तो यहाँ पे अंदर भी कोई इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं होगी। लेकिन अब जब दोस्तों ये जो पोलर dielectric मटेरियल है इसको अगर आप दोस्तों किसी इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर रखते हो, मान लेते हैं ये एक इलेक्ट्रिक फील्ड है, और इस इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर आपने इस पोलर dielectric मटेरियल को रख दिया। एज्यूम करते हैं इसको आप ये इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर ले आए, ठीक है। तो क्या होगा दोस्तों, ये जो पॉजिटिव चार्ज है, ये पॉजिटिव चार्ज के ऊपर इस डायरेक्शन में फोर्स लगेगा, इस इलेक्ट्रिक फील्ड के डायरेक्शन में, और जो निगेटिव चार्ज है, निगेटिव चार्ज के ऊपर इस डायरेक्शन में फोर्स लगेगा, ठीक है। तो ये सारे के सारे मॉलिक्यूल्स जो है वो रोटेट हो जाएंगे। और अगर ये इलेक्ट्रिक फील्ड बहुत स्ट्रांग है तो ये एग्जैक्टली ऐसे क्या होंगे, ऐसे हॉरिजॉन्टली ओरिएंटेड हो जाएंगे। मतलब देखिए पॉजिटिव चार्ज उस साइड में शिफ्ट होगा और निगेटिव चार्ज इस साइड में शिफ्ट होगा, मतलब इनका इनका जो है पोलराइजेशन हो जाएगा, ठीक है। ओके, तो ये देखिए ये कुछ इस प्रकार से इस प्रकार से रोटेट हो जाएगा। मतलब देखिए यहाँ पे ये पॉजिटिव चार्ज इस साइड पे और निगेटिव चार्ज इस साइड पे, ये जो है ये भी कुछ इस प्रकार से ओरिएंटेशन हो जाएगी इसकी, पॉजिटिव चार्ज इस साइड पे, निगेटिव चार्ज इस साइड पे। ऐसे हर मॉलिक्यूल क्या होगा दोस्तों, यहाँ पे इसका ओरिएंटेशन जो है वो चेंज हो जाएगा। ओके, तो इसके वजह से क्या होगा दोस्तों, देखिए यहाँ पे एक इलेक्ट्रिक फील्ड इस डायरेक्शन में, यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड इस डायरेक्शन में, ये इलेक्ट्रिक फील्ड इस डायरेक्शन में, ठीक है। तो दोस्तों ये जो नई इंड्यूस्ड इलेक्ट्रिक फील्ड है, पोलराइजेशन की वजह से जो इंड्यूस्ड इलेक्ट्रिक फील्ड है, एज्यूम करते हैं वो ई नॉट है और उसकी डायरेक्शन ये है। तो ये ई नॉट क्या करेगी दोस्तों, ये जो ई है यहाँ पे, ये जो इलेक्ट्रिक फील्ड है इसके इफेक्ट को कम करेगी ना। तो यहाँ पे जो नेट इलेक्ट्रिक फील्ड होगी वो कितनी होगी, देखिए यहाँ पे दोस्तों net electric field will be equal to this E minus what, this E naught, ठीक है। तो ये जो पोलर dielectric जो मटेरियल है, ये भी अगर इसको भी आप एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर रखोगे तो उसकी वैल्यू को ये कम कर देगा। तो चाहे non polar dielectric हो चाहे पोलर dielectric हो, अगर इन दोनों को आप एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर रखोगे तो इलेक्ट्रिक फील्ड के वैल्यू को ये कम कर देगा, ठीक है। इसीलिए दोस्तों इनको हम कैपेसिटर के अंदर यूज़ करते हैं। तो दोस्तों ये वीडियो यहाँ पे खत्म होता है। नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों हम लोग कैपेसिटर के बारे में बात करेंगे। तो मिलते हैं दोस्तों आपसे अगली वीडियो में। धन्यवाद।